अभी क्षेत्रफल के वेक्टर की अगर परिभाषा की बात करें तो हम कहेंगे किसी पृष्ठ के अभिलंबवत स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। ध्यान देना। और किसी पृष्ठ के अभिलंबवत गुजरने वाली संपूर्ण बल रेखाओं की संख्या को उस पृष्ठ से बद्ध विद्युत फ्लक्स कहते हैं। विद्युत फ्लक्स की डिफिनीशन अलग है और थोड़ा सा चेंज करोगे तो क्षेत्रफल वेक्टर की डिफिनीशन बन जाती है। क्षेत्रफल वेक्टर की डिफिनीशन क्या है? किसी पृष्ठ के अभिलंबवत स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। जरा ध्यान देना, जैसे हम यहाँ पे एक क्षेत्रफल वेक्टर बना दें, ये है किसी पृष्ठ के अभिलंबवत स्थिर वेक्टर को क्या कहते हैं? क्षेत्रफल वेक्टर। आप ऐसे ही बना सकते हो। ये देखो, इस पृष्ठ के अभिलंबवत दिशा में स्थित है वेक्टर। देखो, इस पृष्ठ की जो दिशा है किधर है? ऊपर की ओर, और इस पृष्ठ की दिशा नीचे की ओर। तो जो पृष्ठ की दिशा होती है वही उसका वेक्टर कहलाता है। जैसे मेरा दिशा है समय इस तरफ है ना, पृष्ठ अगर आगे वाले पृष्ठ की बात करें तो इस पृष्ठ की दिशा क्या है? इस तरफ। वैसे ही ये जो आप समतल देख रहे हो, ये जो पृष्ठ मैंने लिया है, इसकी दिशा किधर है? ऊपर की ओर। तो जो दिशा होगी इसकी ऊपर की ओर है, और इसी को क्या बोलेंगे? Area vector. किसी पृष्ठ के अभिलंबवत स्थिर वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। देखो ये पृष्ठ है, इसका एरिया को किससे बेस करते हैं? ए से। किससे? ये है, इसमें लंबाई होगी और चौड़ाई होगी, तो कई डायमेंशनल है। ये टू डी है, टू डायमेंशनल, क्योंकि इसमें लंबाई होगी और चौड़ाई होगा। और जिसमें लंबाई चौड़ाई होता है टू, इसमें भी लंबाई चौड़ाई टू, इसका, इसके पूरे क्षेत्रफल को ए से, चूंकि इस पृष्ठ की दिशा इस तरफ है इसलिए इसे हम बोल देंगे वेक्टर ए। इस पृष्ठ का एरिया ए, चूंकि इसकी दिशा है इस तरफ, इसलिए इसके जो दिशा को प्रदर्शित करेंगे वेक्टर ए से। इसका पूरा एरिया ए है, या आप यस से भी प्रदर्शित कर सकते हो। यस फॉर सरफेस, सरफेस माने पृष्ठ। इस पृष्ठ की दिशा ऊपर है, इसलिए इसकी जो दिशा होगी वेक्टर यस। बात समझ में आई? एक छोटा सा अगर पृष्ठ ले लें, ये है, इस पृष्ठ की दिशा, ये देखो ये छोटा पृष्ठ है, इसका एरिया क्या मान लें, छोटा पृष्ठ है तो इसे डीए से, और इस पृष्ठ की दिशा किधर है, ऊपर, तो इसके वेक्टर को वेक्टर डीए से। यहां पे एक दूसरा पृष्ठ ले लें, छोटा पृष्ठ है इसलिए इसे किससे, डीएस से, और इसकी दिशा किधर है, इस तरफ है, इसलिए इसे किससे, वेक्टर डीएस से। मतलब चाहे ए लो चाहे यस। बात समझ में आई? अब देखो आगे, अब इसका मेन रीजन समझ लेते हैं। ये मैंने बताया ये कई डायमेंशनल है, हाँ टू डी है। ध्यान देना, टू डी डायमेंशनल यहां बनाते हैं। ये यक्स अक्ष हो गया, ये वाई अक्ष हो गया, और एक होता है हवा में ऐसे यक्स अक्ष वाई अक्ष, और एक होता है जेड अक्ष। अब ये कहाँ है? हवा में, तो हवा वाला डॉट डॉट करो, क्या करोगे? डॉट डॉट। बात समझ में आई? ये मूल बिंदु है, यहां पे हम एक टू डी बनाएंगे, टू डी फिगर, वर्गाकार। वर्ग की सभी भुजाएं क्या होती हैं? इसका एरिया ए है, मतलब इसकी लंबाई ए है, तो इसकी चौड़ाई भी, सारी भुजाएं क्या होंगी? बराबर, तो इसका एरिया ए हो जाएगा। और आप जानते हैं आयत की लंबाई लंबाई गुणे चौड़ाई, चूंकि एक वर्ग है इसलिए लंबाई भी उतनी है चौड़ाई भी उतनी है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा? ए। वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर। आप जानते हो कि यक्स अक्ष के अनुदिश वेक्टर पढ़े हो कक्षा ग्यारह में, यक्स अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश लिए थे आई कैप, वाई अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश जेड कैप, और जेड अक्ष के अनुदिश एकांक सदिश के कैप। ध्यान देना बच्चों, ये धन दिशा है, यक्स अक्ष की कौन सी दिशा?
और एक ठे इधर होगी, अंदर इधर, जो कि यहाँ पे लिखा नहीं है, वो यक्स अक्ष की कौन सी दिशा होगी? ऋण। ध्यान देना, कौन सी? ऐसे बढ़ा दे, इसको ऐसे बढ़ा दे। यक्स अक्ष वाई अक्ष पढ़े हो? जेड अक्ष कहाँ होता है? हवा में। ध्यान देना, यक्स अक्ष की धन दिशा, इधर आओगे यक्स अक्ष की ऋण दिशा, वाई अक्ष की धन दिशा, वाई अक्ष की, जेड अक्ष की धन और जेड अक्ष की अंदर चले जाओ। जैसे ये पृष्ठ ले लें, यक्स अक्ष देखो, यक्स अक्ष की धन, यक्स अक्ष की ऋण, वाई अक्ष की धन, वाई अक्ष की, अब एक ठे हवा में आओ लंबवत, जेड अक्ष की धन और जेड अक्ष की अंदर। अट्ठांश पढ़े होंगे, अट्ठांश कक्षा ग्यारह अब आपको बारह में मिलेगा ना, त्रिविम ज्यामिति करके है एक चैप्टर मैथ में, तो वहां पे हम बताएंगे अट्ठांश। अभी चतुर्थांश पढ़े के बाद अट्ठांश मिलेगा, उसमें यक्स अक्ष वाई अक्ष जेड अक्ष तीन निर्देशांक। अभी भुज कामा कोटि पढ़े थे, इसके बाद आप तीन तो पढ़ोगे। आगे देखो, देखो सभी लोग, इसको मिटा देते हैं हम, बात नहीं। इस पृष्ठ की जो दिशा है, ये जो पृष्ठ आपने यहां पे भी बनाया, इस पृष्ठ की दिशा किधर है? ऐसी है ना, इसकी दिशा किधर है? लंबवत। तो अगर इसका हम सदिश स्वरूप लें, कौन सा स्वरूप? सदिश स्वरूप। एक सूत्र आपने पढ़ा है क्या? इकाई वेक्टर। किसी वेक्टर का उसी वेक्टर के मापांक से भाग देने पर जो वेक्टर प्राप्त होता है उसे इकाई वेक्टर। ए कैप बराबर, ध्यान देना सभी लोग, ए कैप बराबर ऊपर वाले को बदल नहीं सकते और नीचे वाले को माडा वेक्टर ए बराबर ए, तिर्यक गुणा करेंगे वेक्टर ए बराबर ए इंटू ए कैप। ये जो आप लंबवत घटक देख रहे हो ना, सभी लोग देखो, ये जो लंबवत घटक देख रहे हो इसे क्या बोलते हैं? N cap. N cap क्या है? पृष्ठ के अभिलंबवत दिशा में इकाई वेक्टर। जैसे ये ध्यान देना, ये सरफेस है, इसका एरिया ए है और इसके दिशा में, इस पृष्ठ की दिशा किधर है? ऊपर की ओर। तो जो ऊपर की ओर दिशा है ना, उसका नाम होगा इकाई वेक्टर। और इकाई वेक्टर को किससे? एन से। अगर यहाँ पे इसका सूत्र निकालोगे तो कैसे बनेगा, सभी लोग ध्यान देना। इसका सूत्र निकालोगे तो यहां से इस फार्मूले से बनेगा, इसको क्या माने हो? वेक्टर यस बराबर यस। अब यहां ए कैप नहीं लिखेंगे, एन कैप लिखेंगे। कौन सा कैप? N cap. इधर देखो इसका सूत्र क्या बनेगा, वेक्टर ए बराबर ए इंटू एन कैप, क्योंकि ये जो ये जो दिशा देख रहे हो इसका दिशा क्या होता है, इकाई वेक्टर बताता है। इसका देखो जरा, इसका एक प्लस का भी होता है और अच्छा एक चीज और इधर देख लो, प्लस माइनस यहां से निकाल रहे हैं हम, जरा ध्यान देना सभी लोग। मैं सूत्र निकाला, अब देखो इसका एरिया क्या है, क्षेत्रफल वेक्टर, इसका सूत्र निकालो, इसका एरिया ए है तो इसके लंबवत वेक्टर ए होगा, वेक्टर ए होगा, और इसका क्षेत्रफल कितना निकाले हो, मतलब ये तो वेक्टर ए हो गया, और ए के स्थान पे क्या होगा, A square into A cap के स्थान पे देखो इस पृष्ठ की दिशा ऐसे है और ये पृष्ठ की दिशा कौन बता रहा है, जेड, और जेड के अनुदिश क्या है, तो यहां लिख दोगे के कैप, और ऋणात्मक दिशा में चलो इसके अंदर, जैसे इसके बाहर है और जैसे ये पृष्ठ ले लो, इस पृष्ठ की दिशा इधर होगी और इस पृष्ठ की दिशा इधर, इसकी पॉजिटिव तो इसकी तो पॉजिटिव वाला ऊपर वाला ले लिए, निगेटिव वाला अंदर जाओगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा वेक्टर ए बराबर ए स्क्वायर माइनस के कैप। एक धनात्मक भी होता है और ऋणात्मक भी होता है। कोई भी क्षेत्रफल वेक्टर निकालोगे, याद रखना, कोई भी क्षेत्रफल वेक्टर, तो अगर ये धनात्मक है तो इसके अंदर वाला भी ऋणात्मक होगा। चलो इसका भी ले लेते हैं, इसका इसका क्या होगा, इसका बनाओ वेक्टर डीएस बराबर डीएस, और अभी लंबवत में क्या माने हो, अगर एन मान ले, एन मान लो, और ऋणात्मक में क्या होगा, एक, एक इधर हो गया और एक कहाँ है अंदर, तो वेक्टर डीएस बराबर डीएस माइनस, नहीं समझ में आया, तो सूत्र ऐसे बनते हैं, याद रखना। इसकी डिफिनीशन क्या बोलोगे, किसी पृष्ठ के अभिलंबवत या लंबवत स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। क्षेत्रफल वेक्टर को वेक्टर ए या वेक्टर एस से प्रदर्शित करते हैं, चाहे एस से दिखा दो सरफेस से, चाहे एरिया से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। अब ये तो टू डी फिगर हो गए। टू डी फिगर में याद रखना पृष्ठ के बाहर भी होता है, मतलब पृष्ठ के इस तरफ और पृष्ठ के इस तरफ। जैसे हम थ्री डी बना दें, पहले इतना लिखो फिर थ्री डी में आते हैं। हेडिंग लगाओ सभी लोग, क्षेत्रफल वेक्टर, और उसके बाद इसकी परिभाषा में लिखेंगे किसी पृष्ठ के अभिलंबवत स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं।
यस से। अब देखो सब लोग, देखो ये जो फिगर बना है ये वाला, ध्यान देना, ये जो फिगर बना इसका ये सूत्र है, ये जो फिगर बना इसका ये सूत्र है, ये जो फिगर बना है इसका भी सूत्र बना सकते हो। वेक्टर डी ए बराबर डी ए एन कैप या वेक्टर डी ए बराबर D A minus N cap. तो ये देखो, या मतलब धन में भी हो सकता है, ऋण में भी, दोनों में से एक ही लिख सकते हो, दोनों नहीं, ठीक है ना। अच्छा, तो ये लिखो चाहे ये, उसके बाद इसका, इसका फिगर ये है और इसके सूत्र ये है, इसका फिगर ये है, सब सीरियल बनाना आप लोग, एक के बाद एक, सब खिचड़ी मत कर देना जैसे हम कर दिए हैं, आप लोग अलग-अलग बनाना, ठीक है ना। बनाओ, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, देखो सब में गोला बना दिए। This is a figure of two D, बनाओ। देखिए ये थ्री डी फिगर है, थ्री डायमेंशनल, जरा ध्यान देना। देखो जैसे इसको बना दें, घन बना रहे हैं हम, ये घन है ना, ये यक्स अक्ष मान लेते हैं, ये वाई अक्ष और ये जेड अक्ष। इसमें देखिए थ्री डी फिगर में होता क्या है, बल रेखा ना, अब ये मोटा है, थ्री डी है, जैसे ये मान लेते हैं, ये कौन है, ये, ये थ्री डी है ना। अब इसमें जो बल रेखा होगी, अभी जो मैंने ये पृष्ठ लिया था, जरा ध्यान देना, ये जो पृष्ठ होती है इसमें जो बल रेखा होगी, याद रखना, इसमें बल रेखा इस पार से इस पार निकल जाएगी, लेकिन थ्री डी में बल रेखा पृष्ठों पर होती है, इस पार से इस पार नहीं निकलती, ये बंद है, ये क्या है, क्लोज्ड। बल रेखा ऊपर रहेगी इस तरफ, नीचे रहेगी, बीच में जो बल रेखा होगी वो क्या होगी, नहीं होगी, शून्य होगा बल रेखा का मान अंदर पृष्ठ में। ये कई डायमेंशनल है, थ्री डायमेंशनल है, इसमें लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों है। और इसमें क्या है? केवल लंबाई है और चौड़ाई है, मोटाई उटाई है ये नहीं है। अब हल्का न मान के चलो, इसलिए इसमें बल रेखा इस पार से इस पार निकल जाती है और इसमें बल रेखा केवल एक पृष्ठ होती, पृष्ठों पर होती है, बाहर की ओर। किस दिशा में? बाहर की ओर होती है। जरा ध्यान देना, यानी अगर इस पृष्ठ की बात करें, जरा ध्यान देना, इस पृष्ठ की बाहर वाले पृष्ठ, ये वाला पृष्ठ ले लें, जैसे हम ये पृष्ठ ले लें, ये पृष्ठ निकाल लिया ना, इसमें जो पृष्ठ होगा ये केवल क्या होगा? बाहर की दिशा में होगा, याद रखना। हाँ, सब धन रहेगा, ठीक है, केवल बाहर की दिशा में रहेगा। बात समझ में आई? चाहे जिधर ले जाओ, सब में बाहर की दिशा में होगा। ये इस पार से उस पार निकलने वाला नहीं है, क्योंकि ये मोटा है ना। और आप जानते हैं जो धारा होती है पृष्ठ के ऊपर ऊपर चलती है, पृष्ठ के अंदर कभी नहीं होती। अब ज़्यादा मोटा होने के कारण जो बल की दिशा है वो पृष्ठ से कहाँ निकलेगी? बाहर। अंदर शून्य होगा, अंदर की ओर होगा, बल रेखा का मान शून्य होगा, क्रॉस इसीलिए लगा है। तो थ्री डी में बस यही एक अंतर ये है। अच्छा, इसका जो अगर वेक्टर, इस पृष्ठ का वेक्टर मान लें, ध्यान देना, अब इसमें जो वेक्टर होगा वो क्या होगा? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो इसका जब निकालोगे तो ये निकालोगे वेक्टर ए बराबर, ये चूंकि घन है ना, तो घन में जितनी, ये भी ए है, ये भी ए है, ये लंबाई है ना, ये सब क्या है? ए ही है। तो ए गुणे ए गुणे ए गुणे ए, और गुणा करोगे क्या मिलेगा? ए क्यूब। तो इसका वेक्टर क्या हो जाएगा? और इसमें हम इस पृष्ठ की दिशा लिए हैं, ये आ रहा है ना यक्स अक्ष, तो यक्स अक्ष को क्या मान लेते हैं? एन कैप। तो इसका सूत्र इस तरीके से बन जाएगा। अब अंदर वाला तो अंदर वाला क्या होता है? शून्य होता है, तो उसको तो लेंगे नहीं, क्योंकि थ्री डी में अंदर वाली वैल्यू क्या होती है? जीरो, बल रेखा का मान। तो बाहर बाहर चारों पृष्ठ की ओर देखो, इस पृष्ठ का धनात्मक, सबका धनात्मक ही रहेगा, सब में एक ही सूत्र लगेगा, ठीक। अब देखो कहीं कहीं ये तो मैंने आयतन के लिए बनाया है, ये घनाभ है ना, क्या है? घनाभ में इसकी अलग होगी साइज, इसकी अलग होगी, इसकी अलग होगी, तो क्षेत्रफल बदल जाएगा, बाकी जो दिशा होगी वो धन ही रहेगी।
बात समझ में आई कि नहीं? लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई एक अलग अलग है, है कि नहीं? देख रहे हो साइज अलग है। घन के लिए तो समान होगा लेकिन घनाभ के लिए अलग अलग। तो इसको भी बनाओ। चलिए आगे देखिए, एक घन के लिए भी लिख देते, घनाभ यहाँ पे मैंने लिखा है घनाभ के लिए, है ना। ये लंबाई है, ये चौड़ाई है और ये क्या है, ऊंचाई। इसको एक्स अक्ष मान लो इसे, और ये वाला जेड अक्ष। तो अब इसका एरिया जब निकालोगे, मान लेते हैं पूरे घनाभ के एरिया क्या है, ए है, और इसका क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, लेंथ ब्रेथ हाइट। और इसका जो पृष्ठ की दिशा है, एक पृष्ठ लेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, एन। बात समझ में आई? सबका अलग अलग।
नीचे वाला घनाभ है।